Three reasons to choose Cancer Healer Center. आज इस वीडियो में मैं तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूं जो आपको cancer healer center चूज करने के लिए और मदद करेंगे। सबसे पहला, ये अकेला वो सेंटर है जो इतने सालों से इतने सालों से चल रहा है, राइट, मोर देन 45 इयर्स। कोई एक ऐसा सेंटर बता दो अदर देन टाटा मेमोरियल जो इतना लंबा चल रहा हो, जो cancer treatment में कर रहा हो। आपने नहीं सुना था? यस, हमारे पास इतने फंड्स नहीं थे कि हम उसको एडवर्टाइज कर सकें, हमारे पास इतना रिसोर्सेज नहीं थे कि हम इसको एडवर्टाइज कर सकें, हमारे पास कोई फार्मा कंपनी की बैकिंग नहीं थी कि हम इसको एडवर्टाइज कर सकें, तो शायद इसलिए आपने नहीं सुना। बट सस्टेन तो ये लास्ट 45 ईयर्स से कर रहा है। खांसी, जुकाम, बुखार, अस्थमा, जोड़ों का दर्द और साथ में कैंसर नहीं कर रहा था। For last 45 years only cancer treat हो रहा था। So this is one important point जो कोई नहीं कर रहा। जितने cancer treatment सेंटर्स आ भी रहे हैं, they are all 1 year, 2 year old, 3 year old, maximum 5 years old. Is there anybody who is so many years old? One important point. Second reason, हम लोग अपने वैल्यूज कभी नहीं छोड़ते, और वो वैल्यूज है integrity, honesty and patience comes first. And number 4, OPAT, one patient at a time. एक टाइम पे एक महीने में अगर 10,000 मरीज भी ट्रीट कर रहे हैं तो भी you are important to us. Like the way you are important to your family, आप अपने फैमिली मेंबर के लिए हमारे पास आते हो, उसी तरीके से we treat one patient at a time. चाहे आपको बाहर ओपीडी में 100 मरीज वेटिंग करते हुए देखे, कोई हश हश में ट्रीटमेंट नहीं होता, कोई जल्दबाजी में ट्रीटमेंट नहीं होता, किसी को बिना सवाल आंसर किए ट्रीटमेंट नहीं होता। चाहे जितनी लंबी वेटिंग हो, चाहे रात के 12 बज जाए, रात के 2 बज जाए, सुबह के 4 बज जाए, बट आपका जवाब आंसर किए बिना हमारे सेंटर से कोई डॉक्टर नहीं जाता। We always treat OPAT, one patient at a time. Number 3, हर एक फॉलोअप ट्रैक्ड होता है। अगर आपको कोई रिव्यू दिखे, अगर आपको कोई कमेंट दिखे और वो बोले कि मैंने 2 महीने तक cancer healer center का ट्रीटमेंट लिया और मुझे फ़ायदा नहीं हुआ, तो आप इस बात को कभी विश्वास मत करना। कोई ये ज़रूर कह सकता है कि हाँ 30 दिन फ़ायदा हुआ, 30 दिन दवाई ली लेकिन फ़ायदा नहीं हुआ, तो इसलिए मुझे ट्रीटमेंट छोड़ना पड़ा। बट कोई ये नहीं कह सकता कि मैंने 5 महीने तक दवाई खाई और मुझे ट्रीटमेंट छोड़ना पड़ा। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ एक रूल है और वो रूल सारे सेंटर्स में वैलिड है। वो ये कि अगर 30 दिन के अंदर, 30 से 45 दिन में अगर फ़ायदा नहीं होता, हम आगे दवाई नहीं देते। और ये रूल इसलिए है ताकि आपके समय खराब ना हो, आपका पैसा खराब ना हो और अबव ऑल मरीज़ की कंडीशन खराब ना हो। So this rule is always there. आप कोई एक सेंटर बता दो जहां पर इस तरीके से किया जाता हो कि अरे आपको फ़ायदा नहीं हुआ, मैं प्रिस्क्रिप्शन काट देता हूं, मैं नया प्रिस्क्रिप्शन लिख देता हूं।
ये काट देता हूँ, अब ये दवाई लिख देता हूँ, ये दवाई काट देता हूँ, अब ये दवाई लिख देता हूँ। ऐसा हमारे यहाँ नहीं होता। जो दिया है 30 टू 45 डेज में चेंज होगा, जो दिया है 45 डेज में Result आएगा। We are a result oriented treatment, जहां पर we are more into implementation. हमारा इंप्लीमेंटेशन बहुत स्ट्रांग है, हमारे रिजल्ट्स बहुत स्ट्रांग है। Process it takes time, but implementation is so strong enough that you start seeing results. और ये Result हमारे हर मरीज में दिखता है। तो कोई अगर आपको फर्जी रिव्यू डालता हुआ देखे ना कि मैंने पाँच महीने दवाई खाई, मैंने इतने लाख रुपए खर्च कर दिए और मुझे फ़ायदा नहीं हुआ, समझ जाना वो झूठा रिव्यू है। क्यों? क्योंकि ये हमारे यहाँ फॉलो नहीं होता। It would never happen that डेढ़ महीने में अगर किसी को फ़ायदा नहीं हुआ, छियालीसवें दिन उसे बोला जाए नहीं अब आपको और दवाई हम बदल के देंगे। It will never happen like that. और हर फॉलोअप ट्रैक्ड होगा, हर फॉलोअप फॉर्म ट्रैक्ड होगा। उसमें सबसे पहला सवाल ये होगा, क्या आपने पिछले मही-, पिछली बार की दवाई से कुछ इंप्रूवमेंट देखा, येस या नो? और अगर आपने तीन बार नो पे टिक किया, चौथी बार मेरे यहाँ दवाई नहीं दी जाएगी। सो आप ये सेफ हो कि आपका समय नहीं मेरे यहाँ बर्बाद होगा, आपका पैसा मेरे यहाँ बर्बाद नहीं होगा, आपका ट्रीटमेंट में पेशेंट की कंडीशन मेरे यहाँ बर्बाद नहीं होगी। So you can understand why these three reasons are so powerful to choose Cancer Healer Center as your treatment choice. I think this answers your question. अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।